नमस्कार, मैं पंकज आपका स्वागत करता हूं। आइए इस वीडियो में जानते हैं yono lite का fingerprint से कैसे आप अनेबल करके उसको login कर सकते हैं। तो yono lite में जो अब न्यू वर्जन आया है उसमें फिंगर से भी आप login कर सकते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं लाइट में आप फिंगर को कैसे अनेबल कर सकते हैं, फिंगर से आप किस प्रकार से login कर सकते हैं उसको आपको दिखाते हैं, किस प्रकार से आप उसको सेटअप कर सकते हैं। तो सबसे पहले yono को आपको ओपन कर लेना है। तो yono lite को आपको ओपन कर लेना है। उसमें देखिए ये जो है एक आपको मैसेज भी आता है कि आप फिंगर से भी login कर सकते हैं। तो फिंगर से login करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जैसे कि इजी पिन से आप login करते हैं तो इससे आपको login नहीं करना है, उसके लिए आपको करना है पासवर्ड से login करना है। यहाँ पर देख सकते हैं पासवर्ड ऑप्शन में आपको आ जाना है, इधर इजी पिन है, इधर पासवर्ड है। तो इजी पिन से यदि आप login करते हैं तो आपको जो है ये fingerprint सेटअप करने का आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो उसके लिए क्या करना है, आपको पासवर्ड वाला ऑप्शन में आ जाना है। यहाँ से यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के आपको यहाँ पर login कर लेना है, उसके बाद आपको सेटअप करना है। तो चलिए अभी हम आपको पूरा प्रोसेस बताते हैं किस प्रकार से आप इसको सेटअप कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ अपना आपको यूज़र आईडी को यहाँ पर इंटर करना है, जो आपका यूज़र आईडी है। तो अभी जो है हम यूज़र आईडी को इंटर कर लेते हैं और पासवर्ड को भी इंटर कर लेते हैं। उसके बाद आपको दिखाते हैं किस प्रकार से आपको सेट। तो देखिए यहाँ जो है हम यूज़र आईडी और पासवर्ड से इसको हम yono lite को login कर लिए हैं। तो अब यहाँ पर login करने के बाद देखिए आपको यहाँ पर लेफ्ट साइड में ऊपर में आपको एक थ्री लाइन मेन्यू आपको यहाँ पर मिलता है। देखिए थ्री लाइन मेन्यू यहाँ पर ऊपर में है, तो इसको आपको टैप करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर इस प्रकार से आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर सबसे लास्ट में एक ऑप्शन है अनेबल fingerprint. तो अनेबल fingerprint में आपको टैप करना है यहाँ पर देखिए। उसके बाद जो है यहाँ पर देखिए please enter alpha numeric key for fingerprint authentication, this is for one time usage. तो यहाँ पर एक आपको सिक्स डिजिट का जो है एक आपको बनाना है, यहाँ पर एक पासवर्ड आपको बनाना है जो कि एक टाइम ही आपका यूज़ होगा, उसके बाद फिर आपका ये यूज़ नहीं होगा। तो आप इसमें जो है अल्फ़ा अल्फ़ा और न्यूमरिक यानी कि कुछ अल्फ़ाबेट नंबर और नंबर दोनों को आपको इंटर करना है, यानी कि कुछ लेटर आपको टाइप करना है। जैसे कि जो भी लेटर है, जैसे कि हम थ्री जो है लेटर दे दिए, उसके बाद जो है कुछ अंक में भी देना है, तो हम वन टू थ्री कर दे रहे हैं। देखिए इस प्रकार से। उसके बाद यहाँ पर देखिए अनेबल fingerprint, यहाँ पर आपको टैप कर देना है। जैसे ही टैप करते हैं तो आपका जो फिंगर का जो है इसमें आपको रखना है, जो मोबाइल का आपका फिंगर है उसमें आपको एक फिंगर यहाँ पर जो है फिंगर सेंसर में आपको फिंगर अपना रखना है। तो जैसे ही आप रखते हैं तो आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसमें आपको एक ओटीपी आ जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर इंटर करना है। तो अभी हम वेट करते हैं ओटीपी का। तो देखिए यहाँ जो है ओटीपी आ चुका है, तो हम ओटीपी को यहाँ से ले लेते हैं। देखिए यहाँ जो है ओटीपी हम ले लिए हैं। तो यहाँ पर ओटीपी को इंटर कर देना है आपको। जो मोबाइल आपका जो बैंक में जो रजिस्टर्ड मोबाइल है उसमें एक ओटीपी जाएगा, तो उसको यहाँ उसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट में टैप कर देना है।
तो देखिए इस प्रकार से fingerprint ऑथेंटिकेशन enable successfully. तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए you will be log out after enable fingerprint, please log in again to continue. तो एक बार इसको लॉग आउट कर देना है, फिर से आपका जो है ये अनेबल हो जाएगा fingerprint. तो इसी प्रकार से आप yono lite में आप सेट कर सकते हैं, अपना fingerprint सेट कर सकते हैं। उसके बाद जो है आपका फिंगर से ही login हो जाएगा। तो चलिए आपको दिखाते हैं किस प्रकार से आपका login होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं अब तीन ऑप्शन आ चुका है, fingerprint है, इजी पिन है, उसके बाद यहाँ पर देखिए पासवर्ड है। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन आ गया, पहले दो ही ऑप्शन था, तो देख सकते हैं। अब जो है fingerprint से login करने के लिए यहाँ पर एक बार आपको टैप करना है, click here to login with fingerprint. तो यहाँ पर आपको एक बार टैप कर देना है, उसके बाद अपना फिंगर जो है इसमें आपको रख देना है। fingerprint का जो सेंसर है उसमें आपको अपना फिंगर को रख देना है। देखिए इस प्रकार से ये जो है ये login हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए dear user you can avail maximum transaction limit of R S two thousand, यानी कि दो हज़ार तक आप इसमें जो है ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। दो हज़ार से ऊपर का यदि करना है तो fingerprint से login करके आप दो हज़ार से ऊपर का ट्रांजैक्शन आप नहीं कर सकते हैं, यानी कि दो हज़ार से नीचे का ट्रांजैक्शन आप फिंगर से भी login करके आप भेज सकते हैं किसी को भी। तो देखिए इस प्रकार से ये सेटअप हो चुका है। तो इसी प्रकार से आप यहाँ जो है fingerprint से login करके अपना yono lite को यहाँ पर login करके सारा जो है फैसिलिटी जो सर्विस जो देती है sbi उसको आप यूज कर सकते हैं। यही था, इसी प्रकार से आप fingerprint सेटअप कर सकते हैं yono lite में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और इसी प्रकार का वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।